तो कहानी दो ऐसे लोगों की है जिनकी प्रेम कहानी ही नफरत से स्टार्ट होती है। इस ड्रामा का जो हीरो होता है वो हमारी हीरोइन से ज़बरदस्ती शादी करता है, वो भी बदला लेने के लिए, और हमारा हीरो उसे चोट पहुंचाने का एक मौका नहीं छोड़ता, उसे टॉर्चर करता है, उसके साथ ज़बरदस्ती सोता है और उसे ज़बरदस्ती Kiss भी करता है। और इसी नफरत और जलन की वजह से वो दो लोग अपने दिल की फीलिंग्स नहीं समझ पाते कि वो दोनों एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं। तो फिर चलिए इस ड्रामा की स्टोरी जानते हैं कि आखिरकार इन दो लोगों की नफरत स्टार्ट कैसे हुई और इन दोनों की नफरत कभी प्यार में बदल पाएगी। तो कहानी शुरू होती है प्राचीन से, जो अपनी लाइफ से पूरी तरह हार चुका होता है, क्योंकि वो जिस लड़की से प्यार करता है वो उस लड़की के साथ नहीं हो सकता, और जिस लड़की के साथ आज वो रह रहा है, जिससे उसकी शादी हुई है, वो उसे ना ही अपना रहा होता है, ना ही उससे प्यार कर पा रहा होता है और ना ही उसके साथ एक नई लाइफ की शुरुआत कर पा रहा होता है। तो प्राचीन मरने से पहले अपनी वाइफ दा को एक लेटर लिखता है और कहता है, दा मुझे माफ़ कर दो, मैं एक अच्छा पति नहीं बन पाया, तुमने मुझे बहुत प्यार किया लेकिन मैं तुम्हारे प्यार के काबिल ही नहीं हूँ। मैंने उसे भूलने की बहुत कोशिश की दा, लेकिन मैं उसे नहीं भूल पाया,
और मैं तुम्हें भी वो खुशियाँ नहीं दे पाया जिसकी तुम हकदार हो,
इसलिए प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैं इस तरह अपनी लाइफ को नहीं।
और प्राचीन जी।
ये कहकर सुसाइड कर लेता है। इधर जब दा प्राचीन की ऐसी हालत देखती है वो तो पूरी तरह सदमे में चली जाती है। वहाँ पर हमारी हीरोइन राबी की भी एंट्री होती है। तो राबी प्राचीन की ऐसी हालत देखकर खूब रोती है और कहती है, तुम्हें मेरा इंतज़ार करना चाहिए था, तुमने ऐसा क्यों किया। और राबी ये कहकर खूब रोती है। तो दा को राबी पर बहुत ही गुस्सा आता है क्योंकि राबी की वजह से ही उसकी सारी खुशियाँ बर्बाद हो गई होती है और दा ने उसी दिन से मन बना लिया होता है, चाहे कुछ भी हो जाए वो राबी को कभी भी खुश रहने नहीं देगी। आगे 5 साल का लीप आ जाता है और हमारे हीरो की एंट्री होती है। तो हमारा हीरो थाना अपनी बहन को समझाता है कि अब वो प्राचीन को भूल जाए, उस हादसे को हुए 5 साल हो चुके हैं, कब तक तुम पास्ट को लेकर अपनी लाइफ को बर्बाद करती रहोगी। मैंने तुम्हें यूएस इसलिए भेजा ताकि तुम इस माहौल से बाहर निकलकर अपनी लाइफ पर ध्यान दे सको, पर तुम वहां जाकर भी अपने पास्ट में ही अटकी हुई हो। दा अपने पास्ट से बाहर आओ वरना तुम नहीं जी पाओगी। तो दा कहती है, मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ पर मैं ये सब नहीं कर पा रही। जब भी मैं अपने पास्ट को भूलने की कोशिश करती हूँ तब मेरा पास्ट और मेरे सामने आ जाता है और सबसे ज़्यादा मुझे गुस्सा उस लड़की पर आता है। उस लड़की की वजह से मेरी सारी खुशियाँ बर्बाद हो गई और मैं उसे कभी भी नहीं छोड़ूंगी। तो दा अपनी बहन को समझा बुझाकर शांत करता है। आगे दा के पापा का बर्थडे होता है और दा के पापा ने अपने बर्थडे पर बहुत ही शानदार पार्टी ऑर्गेनाइज की होती है और दा के पापा अपने बेटे से भी कहते हैं, तुम्हें भी इस पार्टी में आना होगा। तो थाना कहता है, पापा मैं इस पार्टी में जाकर क्या करूँगा, वहाँ पर जाकर मैं बोर ही हो जाऊँगा। तो उसके पापा कहते हैं, मैं कुछ भी नहीं जानता, तुम्हें आना होगा और मेरी पोती को भी लेकर आना होगा, समझे। तो दा की बहन दालिन कहती है, भाई आपको इस पार्टी में जाना चाहिए, क्या पता आपको यहाँ पर आपकी होने वाली दुल्हनिया मिल जाए और तवान को उसकी माँ, आपको ये मौका नहीं गंवाना चाहिए। और दालिन अपने भाई को टीस करती है। आगे थाना अपनी बेटी तावान को मार्केट लेकर जाता है क्योंकि तावान अपने दादा को उनके बर्थडे पर फुल गिफ्ट करना चाहती थी।
तो थाना जैसे ही उस स्टोर में जाता है तो वहाँ पर उसकी मुलाकात रावी से होती है और थाना जैसे ही रावी को देखता है उसे पहली नज़र में ही रावी से प्यार हो जाता है। आगे ताइवान बिना किसी को बताए रोड पर चली जाती है और उसका एक्सीडेंट होने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पर रावी आ जाती है और ताइवान की जान बचा लेती है। तो रावी इसका सारा गुस्सा थाना पर निकालती है कि वो कैसा बाप है जो अपनी बेटी का भी ख्याल नहीं रख सकता। तो थाना रावी को समझाने की कोशिश करता है कि इसमें उसकी कोई गलती नहीं है, पर रावी उसकी एक बात भी नहीं सुनती और उसे गैर जिम्मेदार बाप समझकर उसे ढेर सारी बातें सुनाकर वहां से चली जाती है और थाना देखता ही रह जाता है। आगे रावी घर आती है तो उसके पापा कहते हैं आज हमें पार्टी में जाना है, इसलिए रावी तुम तैयार हो जाना। तो रावी कहती है पापा मुझे इस पार्टी में नहीं जाना। तो उसके पापा कहते हैं हमें इस पार्टी में जाना होगा, इस पार्टी में जाने से हमें हमारे बिजनेस में बहुत फायदा होगा। तो रावी कहती है ठीक है पापा, मैं आपके साथ जाने के लिए तैयार हूँ। कि तभी उधर से पाकचा आती है और वो रावी के पापा के साथ फ्लर्ट करने लगती है और कहती है प्रिंक को भी आप अपने साथ लेकर जाइए, उसका भी बिजनेस में आने का मन है, वहाँ जाएगी, वहाँ के तौर तरीके सीखेगी तो उसे भी कुछ सीखने को मिलेगा। तो रावी के पापा कहते हैं ठीक है। आगे पाकचा पिंक के पास जाती है और कहती है शाम को तैयार हो जाना, तुम्हें पार्टी में जाना है। तो प्रिंक कहती है मम आपको पता है ना मुझे ऐसी बोरिंग पार्टियां नहीं पसंद। तो पाकचा कहती है बेटी क्या तुम हमारा मकसद भूल गई हो, हमारा इस घर में आने का क्या मकसद था। कि तभी एक पास्ट की स्टोरी दिखाई जाती है। रावी के पापा दो भाई थे, एक भाई अपने पापा के बिजनेस में उनका हाथ बटाता था और उसने अपनी काबिलियत के दम पर अपनी कंपनी को ऊंचाइयों तक पहुंचाया था। वही दूसरा बेटा जो पाकचा का हस्बैंड था वो अपने पापा के साथ मिलकर बिजनेस करना नहीं चाहता था क्योंकि वो अपना बिजनेस अलग करना चाहता था, जिसके लिए वो यूएस गया अपनी पूरी फैमिली को लेकर। वहां पर उसने अपना बिजनेस स्टार्ट किया पर उसका बिजनेस कुछ खास नहीं चला और उसका बिजनेस वहीं पर ठप हो गया और इसी दौरान उसकी मौत भी हो गई। तो पाकचा के पति के मरने के बाद पाकचा अपने ससुर के घर आ गई उन पर हक जताने के लिए, लेकिन पहले तो वो उन लोगों के सामने भीगी बिल्ली बनकर रहती थी ताकि उन लोगों को तरस आ जाए और वो लोग उसे रहने की जगह दे दे। तो रावी की मॉम को पाकजा पर दया आ जाती है और वो उसे अपने घर में रहने की जगह दे देती है और कहती है ये घर जितना हमारा है ये घर उतना तुम्हारा भी है, तुम भी इस घर की बहू हो। तो पाकजा धीरे धीरे अपनी मासूमियत दिखाकर उन लोगों के दिल में जगह बनाने लगती है ताकि वो लोग उस पर भरोसा करें और वो उसके बाद अपने प्लान को अंजाम दे। और पाकजा करती भी ऐसा ही है, उस घर में आकर वो रावी की मॉम का घर ही उजाड़ देती है। वो रावी के पापा के साथ धोखे से सो जाती है और उल्टा रावी के पापा पर ही इल्जाम लगा देती है कि उन्होंने उसके साथ जबरदस्ती की है, इसलिए उन्हें इसकी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। तो रावी के पापा को ये सब देखकर कुछ समझ में नहीं आता क्योंकि उन्हें लगा था कि वो जिसके साथ रात स्पेंड कर रहे हैं वो उनकी वाइफ है, पर उन्हें ये बात नहीं पता थी कि पाकजा ने अपनी चालाकी से उसकी वाइफ को बदलकर खुद को वहां पर पहुंचा दिया था। आगे पाकजा रावी की मॉम को घर से निकालने के लिए रावी की मॉम को बता देती है कि उसके पति ने उसके साथ जबरदस्ती नहीं की थी बल्कि वो अपनी मर्जी से उसके साथ सोया था और उसकी निशानी उसके पेट में भी पल रही है। तो रावी की मॉम जैसे ये सुनती है उनके तो होश ही उड़ जाते हैं और पाकजा रावी की मॉम को जलाने का एक मौका नहीं छोड़ती और उन्हें गुस्सा दिलाने का भी। तो रावी की मॉम को भी गुस्सा आ जाता है पर वो पाकजा को कुछ भी नहीं कहती। पर पाकजा इसी मौके का फायदा उठाकर रावी के पापा के सामने ऐसा प्रिटेंड करती है कि रावी की मॉम ने उसे धक्का दिया, जिस वजह से उसका बच्चा अब इस दुनिया में नहीं रहा। तो रावी के पापा इस बात पर रावी की मॉम पर बहुत ही गुस्सा करते हैं और यहीं से रावी के पापा और रावी की मॉम एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और पाकजा उस घर पर कब्जा जमा लेती है। पर रावी के पापा उससे शादी नहीं करते, बस वो उनकी रखेल बनकर रहती है। और यहीं से पाकजा धीरे धीरे रावी के पापा को अपने चंगुल में फंसाती रहती है ताकि वो उनके सारे प्रॉपर्टी को हथिया सके और अपने बच्चों को एक अच्छी भविष्य दे सके।
पर रावी की मॉम को पाकजा के इस मकसद के बारे में पता होता है, इसलिए वो अपनी बेटी को उसके पापा के घर पर रहने को कहती है ताकि वो पाकजा से अपने पापा को बचा सके। तो रावी को उस घर में रहने में बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। पाकजा हमेशा उसे नीचा दिखाती रहती है, उसकी इंसल्ट करती रहती है। पर रावी भी कुछ कम नहीं होती, वो भी पाकजा को नीचा दिखाने का एक मौका नहीं छोड़ती और उसे मुंह तोड़ जवाब देकर वहाँ से चली जाती है। आगे प्रेजेंट की स्टोरी दिखाई जाती है।
तो प्रेम कहती है हाँ मॉम, मुझे अपना मकसद याद है, लेकिन मुझे रावी से बहुत ही जलन होती है। उसकी लाइफ कितनी परफेक्ट है, उसके पास सब कुछ है, उसके पापा उससे कितना प्यार करते हैं, उस पर अपनी जान छिड़कते हैं और उसकी सारी ख्वाहिशों को पूरा करते हैं। उसके पास एक अच्छी जॉब है, उसके पास ढेर सारे पैसे हैं और उससे भी ज़्यादा उसके पास एक ऐसा इंसान है जो उससे बहुत प्यार करता है और उसे ज़िंदगी की सारी खुशियां देता है, जिसे देखकर मुझे बहुत ही जलन होती है मॉम। लेकिन मैं उसे ज़्यादा दिन तक खुश रहने नहीं दूंगी। उसके पास जो कुछ भी है वो सब मैं उससे छीन लूंगी, यहाँ तक उसका प्यार, ये मान भी मेरा होगा। तो पाकजा कहती है बेटी तुम टेंशन मत लो, मैं तुम्हें वो सब दिलाऊंगी जिस पर तुम्हारा हक है और ये मान भी। आगे प्रिंग रेडी होकर नीचे आती है तो ये मान रावी का इंतजार कर रहा होता है। तो प्रिंग ये मान पर डोरे डालने का एक मौका भी नहीं छोड़ती, पर ये मान उसे इग्नोर करता है कि तभी उधर से रावी आती है। तो ये मान रावी को देखकर बहुत ही खुश होता है और वो दोनों कपल अपने प्यार के फूल बरसा कर वहाँ से चले जाते हैं। तो प्रिंग को उन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ही जलन होती है। आगे सब पार्टी में जाते हैं तो थाना के पापा रावी के पापा का अच्छे से welcome करते हैं और थाना के पापा को रावी पहली ही नजर में पसंद आ जाती है। तो थाना के पापा रावी के पापा से कहते हैं मुझे तुम्हारी बेटी बहुत पसंद है, तो क्यों ना हम दोनों इस दोस्ती को रिश्तेदारी में बदल दें। तो रावी के पापा कहते हैं ये तो मेरे लिए सौभाग्य की बात है, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकता। रावी का एक बॉयफ्रेंड है और रावी उससे बहुत प्यार करती है, इसलिए प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। तो थाना के पापा कहते हैं कोई बात नहीं, तुम माफ़ी क्यों मांग रहे हो, जब बच्चे एक दूसरे के साथ खुश हैं तो हमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है। आगे थाना और रावी फिर से एक दूसरे से मिलते हैं तो रावी को यहाँ पर फिर से एक गलत फहमी हो जाती है कि थाना एक प्ले बॉय है, वो अपनी बेटी को अकेला छोड़कर लड़कियों के साथ गुलछर्रे उड़ा रहा है और रावी फिर से थाना को गलत समझकर वहां से चली जाती है। इधर प्रिंग ये मान को सेड्यूस करने का एक मौका नहीं छोड़ती और उसे जबरदस्ती Kiss कर लेती है। तो ये मान कहता है ये तुम क्या कर रही हो, तुम्हें पता है ना मैं रावी से कितना प्यार करता हूँ।
तुम्हें ये सब नहीं करना चाहिए। तो प्रिंग कहती है मुझे भी पता है कि तुम भी ये सब मेरे साथ करना चाहते हो क्योंकि तुम भी मुझे धीरे धीरे पसंद करने लगे हो। तो यमान कहता है तुम्हारा दिमाग खराब तो नहीं हो गया, मैं तुमसे प्यार नहीं करता, मैं रावी से प्यार करता हूँ और आइंदा से मेरे साथ ये सब मत करना। और ये मान ये कहकर वहाँ से चला जाता है। तो प्रिंग का सारा प्लान धरा का धरा ही रह जाता है। इधर रावी बाथरूम में होती है तो सारी लड़कियां थाना के बारे में बात करती है कि वो कितना चार्मिंग है, पर अफसोस की बात है कि वो एक सिंगल डैड है और किसी को भी नहीं पता कि उसके बच्चे की माँ कौन है। और वो सारी लड़कियां थाना को लेकर गॉसिप करने लगती है कि तभी वहाँ पर तवान आ जाती है और वो ये सारी बातें सुन लेती है। तो रावी को तवान के लिए बहुत बुरा लगता है और वो कहती है बेटा इन सब बातों पर ध्यान मत दो, वो लोग तो ऐसे ही गॉसिप करते रहते हैं। और रावी तवान को बड़े ही प्यार से समझाती है तो तवान समझ जाती है। आगे रावी इसका कसूरवार भी थाना को ही ठहराती है और वो पार्टी में जाकर उसे खूब बातें सुनाती है और कहती है तुम कैसे बाप हो, अपनी बेटी का ख्याल भी नहीं रख सकते। अगर तुम अपनी बेटी का ख्याल नहीं रख सकते तो तुम उसे यहाँ पर क्यों लेकर आए, तुम्हें पता है तुम्हारी बेटी किस माहौल से गुजर रही है। तो थाना कहता है तुम्हारे कहने का क्या मतलब है। तो रावी उसे कुछ भी नहीं बताती, उल्टा उसे 10 बातें सुनाकर वहां से चली जाती है। तो बेचारे थाना को समझ में नहीं आता कि अभी अभी रावी ने उसे किस बात पर इतना सुनाया है। आगे थाना अपनी बेटी को सुलाकर जा रहा होता है तो उसकी बेटी अपनी मॉम के बारे में पूछती है तो थाना के पास कोई जवाब नहीं होता कि उसकी मॉम कहाँ पर है। तो थाना के पास इस बात का कोई जवाब नहीं होता। तो ताइवान अपने पापा को बाथरूम वाली बात बताती है तो थाना को समझ में आता है कि रावी तभी उस पर इतना क्यों भड़क रही थी। तो थाना को धीरे धीरे रावी और पसंद आने लगती है और उसका रावी में और इंटरेस्ट जागने लगता है। अगले दिन थाना के पापा एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में रावी की कंपनी के साथ काम करते हैं। तो रावी अपना प्रेजेंटेशन लेकर थाना की कंपनी आती है। तो थाना जैसे ही रावी को देखता है तो वो उसे देखता ही रह जाता है। आगे रावी अपने सारे मटेरियल्स के बारे में उन लोगों को बताती है। तो थाना कहता है मैं बिना देखे तुम्हारे सारे मटेरियल्स पर कैसे भरोसा कर लूं, पहले मैं इसे देखूंगा उसके बाद ही तुम्हारे साथ काम करूंगा। तो रावी कहती है ठीक है। एक्चुअली थाना ने ये सब कुछ जानबूझकर किया होता है ताकि वो रावी के साथ टाइम स्पेंड कर सके। आगे रावी और थाना दोनों ही मटेरियल्स देखने के लिए जाते हैं। तो रावी कहती है अब तुम्हें तसल्ली हो गई कि हमारे मटेरियल्स में कोई भी कमी नहीं है। तो थाना कहता है हाँ मुझे यकीन हो गया। और रावी ये कहकर वहाँ से जा ही रही होती है कि तभी उसके साथ एक हादसा होने वाला होता है, लेकिन सही टाइम पर थाना आकर उसे बचा लेता है, जिस चक्कर में वो दोनों ही घायल हो जाते हैं। आगे वो दोनों हॉस्पिटल जाते हैं तो थाना अपना ट्रीटमेंट करवाकर रावी के पास जाता है। तो
थाना उन लोगों से अपने किए की माफी मांगता है तो वो लोग उसे माफ कर देते हैं।
इधर थाना के पापा को जब थाना की इस करतूत के बारे में पता चलता है तो वो अपने बेटे पर खूब गुस्सा करते हैं और कहते हैं तुम्हारी वजह से रावी की ऐसी हालत है तो तुम्हें ही इसकी जिम्मेदारी लेनी होगी, तुम हर रोज रावी के पास जाओगे और उसका ख्याल रखोगे, समझे। तो थाना कहता है ठीक है पापा। एक्चुअली ये सब थाना के पापा का ही प्लान होता है क्योंकि वो चाहते हैं कि रावी और थाना एक दूसरे को ज्यादा जाने पहचाने और उन दोनों की शादी हो जाए।
अगले दिन थाना खुशी खुशी रावी से मिलने के लिए जाता है।
तो थाना जैसे ही वहाँ जाता है तो वहाँ पर रावी का बॉयफ्रेंड पहले से ही मौजूद रहता है। तो ये मान थाना पर ही भड़कने लगता है कि उसकी वजह से आज उसकी गर्लफ्रेंड की ऐसी हालत है। तो रावी ये मान को शांत करवाती है और कहती है ये बस एक्सीडेंट था, इसमें थाना की कोई गलती नहीं है। तो थाना रावी से माफी मांगता है कि उसकी वजह से ही आज उसकी ऐसी हालत है। तो रावी कहती है इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, इसलिए खुद को ब्लेम करना बंद करो। तो थाना रावी से माफी मांगकर वहां से चला जाता है कि तभी उधर से यमान आता है और थाना को कहता है मुझे तुम्हारी नीयत के बारे में पता है, तुम जानबूझकर रावी के करीब जाना चाहते हो ना ताकि तुम उसे पटा सको, लेकिन याद रखना मैं उसका बॉयफ्रेंड हूँ और मैं किसी भी कीमत पर रावी का तुम्हारा होने नहीं दूंगा, इसलिए रावी से मिलना बंद करो। तो थाना कहता है अगर ऐसी बात है तो तुम खुद रावी को रोक लो ना, वैसे भी रावी मेरी कंपनी में मेरे साथ काम करने वाली है, अगर तुम सच में उसे मुझसे दूर रखना चाहते हो तो जाओ उसे कहो कि वो मेरे साथ मेरी कंपनी में काम ना। और थाना ये मान को मुंह तोड़ जवाब देकर वहाँ से चला जाता है और ये मान देखता ही रह जाता है।
दूसरी तरफ
प्रिंक पूरी तरह परेशान रहती है क्योंकि उसका एक भी जादू ये मान पर नहीं चल रहा होता है। तो पाकचा कहती है तुम्हें पता है ना मैंने तुम्हारे अंकल को किस तरह पटाया था, तो बस तुम अपनी माँ पर भरोसा रखो, ये मान को किसी भी कीमत पर तुम्हारा होना ही होगा, बस तुम मेरे प्लान को फॉलो करो। तो प्रिंक कहती है thank you mom. आगे प्रिंक अपनी चालाकी से ये मान को मिलने के लिए बुलाती है क्योंकि ये मान ने पार्टी में उसका ड्रेस खराब कर दिया था, जिस वजह से प्रिंक उसे मार्केट लेकर जाती है ताकि वो उसके साथ टाइम स्पेंड कर सके। तो ये मान उसे घुमाता फिराता है पर उसका सारा ध्यान रावी पर रहता है क्योंकि आज रावी को डिस्चार्ज मिलने वाला होता है और उसने रावी से प्रॉमिस किया होता है कि आज वो उसे लेने के लिए जाएगा। तो प्रिंक ये मान को रावी से मिलने से रोकने के लिए अपने पैरों में चोट लगने का बहाना बनाती है, जिस वजह से यह मान रावी को लेने के लिए नहीं जा पाता। तो थाना को मौका मिल जाता है रावी को घर छोड़ने का और वो कहता है चलो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। तो रावी कहती है मैं खुद भी जा सकता हूँ। तो थाना कहता है तुम्हारी ऐसी हालत नहीं है कि तुम अकेले जा सको, तुम्हें मेरी हेल्प लेनी ही होगी। तो रावी को मजबूरन थाना की हेल्प लेनी पड़ती है और थाना उसे घर छोड़ता है और थाना उसे घर छोड़कर वहाँ से चला जाता है कि तभी उधर से ये मान प्रिंक के साथ आता है। तो रावी उन दोनों को एक साथ देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है।